आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमें इस क्वेश्चन में दे रखा है if the coordinates of A और B हमारा क्या क्या है, 1 2 3 और 7 8 7, ठीक है। तो बोला कि projection of line segment A B on coordinate axis क्या होगा ये बताओ, ठीक है। तो देखो सबसे पहले ए और B, ए और B को मिला के एक लाइन बन रहा होगा, लाइन सेगमेंट, ठीक है। अगर ऐसा कुछ बन रहा होगा, पॉइंट ए हमारा यहाँ होगा और पॉइंट B हमारा यहाँ होगा। पॉइंट ए का कोऑर्डिनेट है 1 2 3, B का कोऑर्डिनेट है 7 8 7, ठीक है। अब देखो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले ए बी वेक्टर निकालता हूँ। तो ए बी वेक्टर हमारा हो क्या जाएगा, देखो ए बी वेक्टर के लिए अपन क्या करेंगे, position vector of B minus position vector of A करेंगे, ठीक है। ऐसा होगा हमारा ए बी वेक्टर तब निकलेगा। तो देखो पोजीशन वेक्टर ऑफ बी अगर अपन देखें तो इसको मैं वेक्टर फॉर्म में क्या लिख सकता था, इसको मैं वेक्टर फॉर्म में लिख सकता था seven I cap plus eight J cap plus seven K cap, ठीक है। अब देखो पोजीशन वेक्टर ऑफ ए में क्या लिख सकता था इसको, I cap plus two J cap plus three K cap, position vector of A ऐसा लिख सकता था मैं। तो ये हमारा आ जाएगा ए बी वेक्टर, ठीक है। अब देखो ए बी वेक्टर हमारा आ चुका है, वो क्या आया है, अगर मैं इसको कैलकुलेट करूँ तो ए बी वेक्टर हमारा आया क्या, सेवन माइनस वन यानी कि six I cap, eight J cap minus two के जे कैप यानी कि plus six J cap plus seven K cap minus three K cap यानी कि plus four K cap, okay. अब ये हमारा आ गया ए बी वेक्टर। अब मेरे को चाहिए प्रोजेक्शन coordinate axis पे, ठीक है। मैं क्या करूंगा, प्रोजेक्शन निकालने के लिए सबसे पहले मैं एक्स एक्सिस पे प्रोजेक्शन निकालता हूँ। मैं निकालता हूँ projection of A B vector on X axis, okay. तो एक्स एक्सिस पे अपन यहाँ पे प्रोजेक्शन निकालते हैं, तो हो क्या जाएगा हमारा, एक्स एक्सिस को अपन किससे डिनोट करते हैं, आई कैप से, ओके। तो हमारा प्रोजेक्शन का फॉर्मूला क्या होता है, किसी भी चीज़ का, मान लो ए बी का प्रोजेक्शन मेरे को एक्स एक्सिस पे निकालना है यानी कि आई कैप पे, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, A B dot I upon I cap का यहाँ पे मैग्नीट्यूड, यही होता है हमारा फॉर्मूला। तो इसी पे अपन पुट कर देते हैं। तो ए बी डॉट आई जब मैं करूँगा तो आई आई के साथ ही सिर्फ डॉट होता है, जे और के के साथ जीरो हो जाता है। तो आई का आई के साथ डॉट करो तो यहाँ पे कोफिशिएंट आई का वन है और यहाँ पे सिक्स है, तो six into one upon I का मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा वन। तो प्रोजेक्शन हमारा एक्स एक्सिस पे क्या आ गया, सिक्स आ गया, ठीक है। अब similarly projection on Y axis, Y axis पे प्रोजेक्शन क्या हो जाएगा ए बी का, तो A B dot Y axis को अपन जे कैप से डिनोट करते हैं, तो A B dot J cap upon J cap का मैग्नीट्यूड, तो ए बी का अगर जे के साथ डॉट करूं तो जे का जे के साथ सिर्फ डॉट होगा, तो सिक्स इंटू वन यानी कि सिक्स अपॉन जे कैप का हमारा मैग्नीट्यूड क्या होता है वन, तो यह आ गया सिक्स, ठीक है। अब अपन देखते हैं projection on Z axis.
प्रोजेक्शन ऑन जेड एक्सिस, ठीक है। तो जेड एक्सिस पे प्रोजेक्शन क्या हो जाएगा, जेड एक्सिस को अपन के कैप से डिनोट करते हैं, तो A B dot K cap upon K cap का मैग्नीट्यूड। अब ए बी का डॉट करते हैं के के साथ, तो के का के के साथ ही डॉट होगा, तो यहाँ पे कोफिशिएंट फोर है और यहाँ पे कोफिशिएंट वन है, तो four into one upon one हो जाएगा, के का मैग्नीट्यूड वन होता है, तो ये आ गया फोर, ठीक है। तो हमारा जो पूछा गया था क्वेश्चन कि coordinate axis पे प्रोजेक्शन फाइंड आउट करो, तो प्रोजेक्शन एक्स एक्सिस पे हमारा क्या हो जाएगा, एक्स एक्सिस पे सिक्स हो जाएगा, वाई पे भी सिक्स और जेड पे फोर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।